तो मैं आज आपको मशीन में धागा डालना सिखाऊँगी। सबसे पहले आप धागा लें और उसे इस तरीके से इस छेद में ऐसे डालते हुए, उसके बाद इसके बाद इसके अंदर डालें, इधर से डालें और इस साइड से इसे ऐसे निकाल लें। उसके बाद इसे थोड़ा ऊपर करके इस छेद में इधर से अपनी साइड को डालें और फिर इसके बाद ये जो नीचे यहाँ पर छेद है इसमें इसे ऐसे फंसाएँ अंदर को डालते हुए और फिर सुई में डालें। सुई को थोड़ा ऊपर कर लें मशीन से और सुई में धागा डालें। सुई में धागा डालने के बाद आप बॉबिन लें और बॉबिन में ऐसे धागा डालें। पहले इसे इसके अंदर डालें और इसे ऐसे निकालते हुए इसमें ऐसे खींच लें और इसे नीचे मशीन के नीचे लगा लें। मशीन के नीचे लगाने के बाद इसे धागे से ऊपर वाले धागे को थोड़ा नीचे करें सुई को और उसे धागे को ऊपर ले लें और इस धागे को दोनों धागों को ऐसे पीछे कर लें। अब मैं आपको कपड़े में बताऊंगी सिलाई करके। कपड़ा लें और उसको ऐसे रखें मशीन पर और सुई को ऐसे नीचे करते हुए थोड़ा धागा लूज़ करें और इसमें ऐसे सिलाई करें। ये देखिए, इस तरीके से कपड़े को सिलें। ये देखिए, हमने सिलाई कर ली है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।